जदयू का मतलब है nitish kumar और nitish kumar का मतलब है जदयू। भारतीय जनता पार्टी के लिए nitish kumar का दरवाज़ा हमेशा बंद हो। इस बार बिहार में कमल खिलाना है। राजद वाले का विनाश काल आ गया है।
नमस्कार, मेरा नाम सदन और आप देख रहे हैं Eknews24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के विधायक और ये मुंगेर से विधायक है प्रणब कुमार हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष पद अब खुद nitish kumar संभाल चुके हैं। क्या फिर से भारतीय जनता पार्टी और जदयू के साथ अलायंस करके भारतीय जनता पार्टी की यहाँ और जदयू की सरकार बनने वाली है बिहार में?
देखिए, जदयू का मतलब है nitish kumar और nitish kumar का मतलब है जदयू। और वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बने या प्रखंड अध्यक्ष बने, भारतीय जनता पार्टी को इससे मतलब नहीं। बिहार की जनता nitish kumar को नकार दिया है और भारतीय जनता पार्टी के लिए nitish kumar का दरवाज़ा हमेशा बंद हो चुका है, क्योंकि nitish kumar के पास अब जनाधार नहीं रह गया है। समूचा जनाधार भारतीय जनता पार्टी में शिफ्ट किया गया है। आज एक भी सीट nitish kumar को जीतने का हैसियत नहीं रह गया है बिहार में। वो सत्ता पर काबिज है। 2020 में नरेंद्र मोदी जी के नाम पे लोग वोट दिए थे और आज ठगा सा महसूस कर रहा है। इसलिए nitish kumar को सत्ता भाजपा एनडीए में लेने की कोई बात नहीं है। भारतीय जनता पार्टी 2024 में अपने बलबूते 400 सीट जीतेगी और 2025 में भारतीय जनता पार्टी अपने बलबूते सरकार बनाएगी।
आपने 2024 का जिक्र किया, 2024 क्या 2014 के फॉर्मूले पर भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ेगी यहाँ पे बिहार में?
देखिए, तो मेरा राष्ट्रीय नेतृत्व फैसला लेती है, लेकिन बिहार में भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ता समर्थक कमर कसे हैं कि इस बार बिहार में कमल खिलाना है, इस बार बिहार में कमल खिलाना है और अपने बलबूते हम लोग चुनाव लड़ेंगे, ये तय कर चुके हैं।
राजद विधायक हैं फतेह बहादुर सिंह, सरस्वती माँ के ऊपर वो उन्होंने टिप्पणी किया, उसके ऊपर क्या करना चाहेंगे आप?
देखिए, कहावत है विनाश काले विपरीत बुद्धि। राजद वाले का विनाश काल आ गया है, अब उनका कोई चारा नहीं रह गया है। तो हिंदू मुस्लिम कैसे बांटे और मुस्लिम को कैसे आकर्षित करें? वो जब तक सनातनियों को गाली नहीं देंगे तब तक उन्हें टीआरपी नहीं मिलेगा। और माननीय लालू यादव जी इस्कॉन मंदिर जाते हैं पूजा करने के लिए, श्री कृष्ण जी का पूजा करते हैं। ये लोग भगवान में भी कास्ट कर दिए हैं। ये लोग जातिता करते करते भगवान को भी जाति बंधन से बांध दिए हैं। इसलिए इस लोग को भगवान भी माफ़ नहीं करने वाले, बिहार की जनता तो कदापि माफ़ नहीं करेगी। और जो हमारे आराध्य देव है माता सरस्वती, उनके ऊपर ओछी टिप्पणी करना, अमर्यादित टिप्पणी करना, ये पागलपन का नमूना है। और तेजस्वी जी इस पर चुप है, इस पर कोई संज्ञान नहीं ले रहे हैं। स्पष्ट है कहीं न कहीं तेजस्वी और लालू यादव का के सह पर ये कर रहे हैं, इसलिए सभी सनातनी देख रहे हैं। इसका जवाब आगामी चुनाव में सभी बिहार के लोग ये ईंट के जवाब पत्थर के साथ देंगे। इन लोग को सफाया होना तय है।
आप सुन रहे थे भारतीय जनता पार्टी के मुंगेर से विधायक प्रणब कुमार को। सत्ता के दावेदारों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी, आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए और देखते रहिए EK News24। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदन जी पटना।